Hello friends, EXIM Experts के इस नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। मेरा नाम है राहुल प्रधान। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करने के लिए DGFT से Membership लेना ज़रूरी है। कई बार हमें ये क्वेश्चन आता है कि सर हमने ईपीसी से तो Membership लेना है या आरसीएमसी लेना है, पर क्या साथ-साथ में मुझे DGFT के साथ भी Membership लेना पड़ेगा या नहीं? सो बेसिकली ये समझ लीजिए कि DGFT से Membership या DGFT के साथ रजिस्ट्रेशन का मतलब होता है कि आपको आईईसी लेना पड़ता है, यानी कि import export code. So obviously अगर आपको इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना है या कंसल्टेंसी करनी है या इंपोर्ट या एक्सपोर्ट आपको कोई भी गुड्स का करना है तो आपको आईईसी लेना कंपलसरी है। और आईईसी इश्यू करने वाली अथॉरिटी है DGFT, यानी कि director general of foreign trade. So once you get your IEC from DGFT, यानी कि आपके पास DGFT की Membership आ गई, उसके अलावा आपको कोई भी अलग से Membership लेने की ज़रूरत नहीं होती। जैसे ही आपका आईईसी इश्यू हो जाता है, you are registered exporter और इंपोर्टर फ्रॉम इंडिया, और इन सबका डिटेल्स आपके पास आपका रहता है DGFT के पास। So that is the only membership with DGFT, यानी कि DGFT के साथ आपको और कोई भी अलग से Membership लेने की ज़रूरत नहीं होती। पर डेफिनेटली इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करने के लिए आपके पास आईईसी यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड होना ज़रूरी है, और वो इश्यू करने वाली अथॉरिटी है DGFT, and that is the only membership with DGFT। उसके अलावा और कोई अलग से Membership लेने की ज़रूरत नहीं होती। यस, आपको अलग-अलग प्रोडक्ट्स के हिसाब से, आप जो भी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको किसी एक ईपीसी यानी कि एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल के साथ भी Membership लेने पड़ सकती है, that is a possibility, but DGFT के साथ आपको कोई भी अलग से Membership की ज़रूरत पड़ती नहीं है। So again as I said कि कोई भी इंसान जब इंपोर्ट या एक्सपोर्ट फील्ड में आने की कोशिश करता है और ऑनलाइन सर्च करता है या ट्राई करता है, तो ऐसी कई मिथ्स होती है जो उनके सामने आती है, कई ऐसे कन्फ्यूजन्स होते हैं जो उनके सामने आते हैं, जिनकी वजह से वो डर का सामना करते हैं और वो अल्टीमेटली एक्सपोर्ट या इंपोर्ट फील्ड में आने से डरते हैं। अगर आपके मन में ऐसा कोई भी सवाल है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट फील्ड के रिलेटेड या किसी प्रोडक्ट के रिलेटेड या किसी सर्विसेज के रिलेटेड या किसी डॉक्यूमेंटेशन के रिलेटेड या और कोई भी आपके मन में सवाल हो जिसका आप जवाब चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, या तो फिर नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, या तो फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और हम आपके उस कंफ्यूजन को दूर करने का ट्राई करेंगे। अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट फील्ड के अंदर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं या अपने बिजनेस को इंटरनेशनल लेवल पे ले जाना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़िए। एक्सपोर्ट इंपोर्ट के बारे में जो भी नॉलेज है उसको गेन कीजिए, अपने आप को एजुकेट कीजिए उसके बारे में और फिर अपने बिजनेस को एक अलग लेवल पर ले जाइए। हमें बेहद खुशी होगी आपके इस सक्सेस जर्नी में आपका साथ देने के लिए। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ उसे शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ उनका भी कंफ्यूजन दूर हो और हो सकता है कोई एक और इंसान एक्सपोर्ट फील्ड में आने के लिए मोटिवेट हो जाए और फ्यूचर में देश को आगे बढ़ाने में हेल्प करे। तो I would request आप इसे हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए हमारे नए वीडियोस के बारे में और आपके कन्फ्यूजन्स दूर हो। Thank you.